Welcome to my channel Prabh Tutoring. Good morning friends, क्या हालचाल है सबका। आज हम करने जा रहे हैं हमारा next topic of statements of sole proprietorship, वो है Profit and Loss Account। देखो, Profit and Loss Account भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, सो सभी ध्यान से इसको समझना। देखो, it shows the net profit and net loss. जैसे हमने ट्रेडिंग अकाउंट किया था वो हमें ग्रॉस प्रॉफिट और ग्रॉस लॉस बताता था, उसी सेम वे में Profit and Loss Account हमें Net Profit और Net Loss बताता है, यानी बिजनेस का कितना Net Profit हुआ है या बिजनेस ने कितना Net Loss सफ़र किया है। As business occur either expenses also in addition to direct expenses and that are called indirect expenses. देखो, हमने किया था ट्रेडिंग अकाउंट में सारे के सारे बिजनेस के डायरेक्ट एक्सपेंसेस डेबिट किए जाते हैं। देखो, बिजनेस अकेले डायरेक्ट एक्सपेंसेस नहीं इनकर करता, उसके अलावा भी बिजनेस के कई ऐसे एक्सपेंसेस होते हैं जो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क के साथ रिलेटेड होते हैं, सो उनको इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कहा जाता है एंड वो Profit and Loss Account में आते हैं डेबिट साइड पे। Thus gross profit plus indirect income minus indirect expenses is equal to net profit. यानी कि Net Profit कैलकुलेट कैसे किया जाता है, अगर हम ग्रॉस प्रॉफिट में इनडायरेक्ट Incomes प्लस कर दें और उस सारे टोटल में से इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस माइनस कर दें तो हमारे पास Net Profit की फिगर आ जाएगी। चलो अब हम चेक करते हैं इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होते हैं कौन-कौन से हैं और इनडायरेक्ट Incomes कौन-कौन सी होती हैं। जैसे कि आपको सबको पता है Profit and Loss Account की भी दो साइड्स होती हैं, डेबिट साइड और credit side. Profit and Loss Account debit side में हमारे सारे एक्सपेंसेस और लॉसेस आएंगे, क्रेडिट साइड पे हमारी सारे गेन्स और Incomes आएंगी। सो, चलो वन बाय वन देखते हैं क्या क्या आता है। सबसे पहला सेल्स टैक्स, ये भी हमारा एक इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। हम अगर कोई मेंटेनेंस पे खर्चा कर रहे हैं, किसी भी चीज़ की maintenance, that is our indirect expense. Depreciation किसी भी फिक्स्ड एसेट पे प्रोवाइड की जाती है, वो भी हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। हमारे ऑफिस के खर्चे जिसे हम एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस कहते हैं, हम अगर अपने गुड्स को बेचने में कोई सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस इनकर कर रहे हैं वो भी डेबिट साइड पे ही आएंगे। कोई हमने प्रोविजन बनाई है वो भी इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। Freight and carriage on sales, अब यहाँ पे याद रखना, देखो जो फ्राइट एंड कैरेज परचेज पे होता है वो जाता है ट्रेडिंग अकाउंट पे, और जो सेल पे है वो आ जाएगा Profit and Loss Account के डेबिट साइड में। फिर हमारी सैलरीज और वेजेस जो भी हम अपने वर्कर्स और एम्प्लॉयज़ को दे रहे हैं। नेक्स्ट आती है हमारी क्रेडिट साइड। क्रेडिट साइड में आती है हमारी इनकम, उसमें सबसे पहला आता है हमारे कमीशन रिसीप्ट, अगर हमें कोई कमीशन मिल रही है। फिर हमें अगर कोई डिस्काउंट मिल रहा है दैट इज डिस्काउंट रिसीप्ट। अगर हमें कोई प्रॉफिट हो रहा है किसी अपने फिक्स्ड एसेट को बेचकर, वो भी क्रेडिट साइड पे आएगा।
होप सो आपको अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा कि इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस किस टाइप के होते हैं, इनडायरेक्ट Incomes किस टाइप की होती हैं। इसके अलावा भी कई एक्सपेंसेस हैं, वो जैसे जैसे हम सम सॉल्व करेंगे मैं आपको साथ ही साथ बताता जाऊंगा। सो फ्रेंड्स, अब हम करने जा रहे हैं format of profit and loss account, यानी कि Profit and Loss account को बनाया कैसे जाता है। देखो, जैसे ट्रेडिंग अकाउंट की टू साइड्स थी, उसी सेम वे में Profit and Loss account की भी टू साइड्स होती हैं। लेफ्ट हैंड साइड को डेबिट साइड कहते हैं, यहाँ पे हम हमारे एक्सपेंसेस और लॉसेस रिकॉर्ड करेंगे जो इनडायरेक्ट नेचर के हैं। राइट हैंड साइड को क्रेडिट साइड कहते हैं, यहाँ हम अपनी गेन्स और Incomes को रिकॉर्ड करेंगे। देखो, Profit and Loss account की बिगनिंग होती है ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस से। अगर तो ट्रेडिंग अकाउंट में आपका ग्रॉस प्रॉफिट आया तो हम इसकी बिगनिंग क्रेडिट साइड से by gross profit brought down से करेंगे। अगर तो ट्रेडिंग अकाउंट में आपका ग्रॉस लॉस आ रहा है तो फिर इसकी डेबिट साइड में ग्रॉस लॉस ब्रॉट डाउन से स्टार्टिंग होगी। चलो, इसके बाद हम अपने देखते हैं हमारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में सबसे पहले आती है हमारी सैलरीज जो हम अपने एम्प्लॉयज़ को देते हैं, ऑफिस का रेंट हो गया, कोई टैक्सेस हो गए एंड रेट्स हो गए। अगर हम कोई प्रिंटिंग और स्टेशनरी पे खर्चा कर रहे हैं वो भी हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंस है। हमारे टेलीफोन के एक्सपेंसेस आ गए, हमारा पोस्टेज एंड टेलीग्राम के एक्सपेंसेस। अगर हम किसी भी चीज़ पे डिस्काउंट अलाउड कर रहे हैं तो डिस्काउंट एक तरह का एक्सपेंस होता है बिजनेस के लिए, being an indirect nature, so वो भी इधर आ जाएगा। इंश्योरेंस का कोई खर्चा हो गया, ऑडिट फीस हो गई, इलेक्ट्रिसिटी के खर्चे हो गए, रिपेयर्स हो गई, कोई रिन्यू कर रहे हैं उसके लिए जो खर्चा आ रहा है, किसी भी फिक्स एसेट पे डेप्रिसिएशन होगी, एडवर्टाइजमेंट होगी, कैरेज आउटवर्ड्स हो गए, यानी कि जो हमारे कैरेज सेल्स पे लग रहे हैं। अब हम चेक करते हैं क्रेडिट साइड में, जो कि हमारी Incomes और गेन्स होते हैं। देखो, अगर हम डिस्काउंट दे रहे हैं तो वो हमारा एक्सपेंस है, तो अगर हमें डिस्काउंट मिल रहा है तो वो हमारी इनकम है, डेट इज डिस्काउंट रिसीव्ड। अगर हम कमीशन रिसीव कर रहे हैं वो भी क्रेडिट साइड पे आएगा। कोई बैंक इंटरेस्ट हमें मिल रहा है वो भी क्रेडिट साइड पे, हमें किसी ने रेंट दिया वो भी क्रेडिट साइड पे, हमें डिविडेंड मिल रहा है शेयर्स पे वो भी क्रेडिट साइड पे, इंटरेस्ट आ रहा है डिबेंचर्स पे वो भी हमारी इनकम है। हम अगर, हमें अगर प्रॉफिट हो रहा है कोई भी एसेट बेचकर वो भी हमारी इनकम है। अगर इसके अलावा कोई भी इनडायरेक्ट इनकम है वो क्रेडिट साइड पे शो होगी। नेक्स्ट, अगर हमारे कोई बैड डेट्स हो जाते हैं, यानी कि हमारे कुछ ऐसे डेटर्स हैं जिन्होंने हमें पैसा नहीं दिया, वो हमारे बैड डेट्स में कन्वर्ट हो गए, तो वो भी बिजनेस के लिए एक्सपेंस है, सो वो भी डेबिट साइड पे आएगा। अगर हम उन बैड डेट्स के लिए कोई प्रोविजन बनाते हैं वो भी एक्सपेंस है, वो भी डेबिट साइड पे आएगा। हम किसी को सेलिंग कमीशन दे रहे हैं, हमें बैंक को कोई खर्चा देना पड़ रहा है, कोई अपने लोन पे हम इंटरेस्ट दे रहे हैं, या अगर हमने कोई अपना फिक्स्ड एसेट सेल किया उस पर हमें लॉस हो गया, ये सारे एक तरीके से इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, सो ये डेबिट साइड पे आएंगे। सो मैंने मोस्टली आपको सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस बता दिए जो आपको आते हैं, इवन की इनडायरेक्ट Incomes की बता दी। अगर कोई न्यू इनकम या एक्सपेंस आया तो I will tell you जैसे हम क्वेश्चंस करेंगे। देखो, इन सभी एक्सपेंसेस और Incomes को नोट करने के बाद अगर तो हमारा क्रेडिट साइड का बैलेंस ग्रेटर है टोटल करने के बाद डेबिट साइड के बैलेंस से, फिर हमें होगा Net Profit जो डेबिट साइड पे बैलेंसिंग फिगर है। तो अगर हमारा डेबिट बैलेंस यानी कि लेफ्ट हैंड साइड का टोटल बड़ा है क्रेडिट साइड से, फिर हमें होगा Net Loss, that is the balancing figure. So at the end हमें पता चल जाएगा बिजनेस को Net Profit हुआ है या Net Loss हुआ है। अब देखते हैं closing entries for Net Profit and Net Loss, यानी कि प्रॉफिट कैलकुलेट करने के बाद हमें क्या जर्नल एंट्रीज पास करनी होती है in case of Net Profit. Net Profit के केस में हम Profit and Loss अकाउंट को डेबिट करेंगे एंड कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करेंगे, यानी कि Profit and Loss account debit to capital account. अगर हमें Net Loss हो रहा है फिर हम कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेंगे और Profit and Loss अकाउंट को क्रेडिट, यानी capital account debit to Profit and Loss account. Hope so आपको ये इंपॉर्टेंट टॉपिक था काफ़ी अच्छी तरीके से समझ आ गया हो कि Profit and Loss अकाउंट कैसे बनाया जाता है, उसमें से Net Profit और Net Loss को कैसे कैरी फाइंड आउट किया जाता है और उसकी journal entries being the closing entries कैसे डाली जाती हैं। Friends, please don't forget to subscribe, like and press bell icon of my channel Prabh Tutoring.